हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे से होंगे और मन लगा के पढ़ाई कर रहे हो। one word substitution की सीरीज में आज आगे आपको कुछ पढ़ाना है। आज के क्वेश्चंस जो है वो काफी इंपॉर्टेंट हैं, तो चलिए let's start, शुरू करते हैं। लिखा हुआ है fear of being confined to a small place. एक ऐसा फियर, एक ऐसा डर, किसी जगह पर आप कन्फाइंड हैं, मतलब वहीं पर लिमिटेड कर दिए गए हैं, सीमित कर दिए गए हैं कोई छोटे स्थान पर। मतलब कभी-कभी यही चीज आता है कि फियर ऑफ डार्कनेस भी इसी को करके आता है और इस तरह से भी आया है। तो fear of being confined, confined कर दिए गए हैं किसी स्मॉल प्लेस पर, किसी छोटे प्लेस पर, तो वहां पर जो है आपके अंदर जो डर की फीलिंग आती है उसे क्या कहें? एक वर्ड देखिए उसे क्या कहते हैं। एगोराफोबिया लिखा हुआ है, तो ये तो होता है भाई भीड़ से लगने वाला भय, तो ये नहीं होगा, कट हो गया, क्योंकि इसका मतलब होता है भीड़ से लगने वाला भय, भीड़ भीड़ भाड़ युक्त स्थान हो वहां पर लगने वाला भय, गलत हो गया है। एक्रोफोबिया, ऊंचाई से लगने वाला भय, ये भी कट हो गया। आपका एक ऑप्शन वहां पर जो है वो सी वाला है, जिसको क्लेस्ट्रोफोबिया, ठीक है, क्लेस्ट्रोफोबिया। क्लेस्ट्रोफोबिया मतलब क्या होता है कि कोई ऐसा प्लेस हो जो डार्क हो, इनक्लोज्ड हो, या छोटा स्मॉल जगह हो, वहां पर आपको रख दिया गया हो, लिमिट कर दिया गया, तो उस समय जो आपके अंदर फीलिंग आती है उसको क्या कहते हैं? क्लेस्ट्रोफोबिया कहते हैं। तो आंसर जो है वो आपका क्या हो गया? सी हो गया, सी हो गया। इसमें एक ऑप्शन मैं आपको लिख दूं जो आपके काम आएगा, क्योंकि वो सही ऑप्शन नहीं आया है, माइथोफोबिया। माइथोफोबिया क्या होता है? माइथोफोबिया वो होता है कि जैसे झूठ बोलने पर लगने वाला भय, भाई झूठ पकड़ना जाए ये वो, जो उस तरह की फीलिंग आती है, तो वो माइथोफोबिया कहलाता है, माइथोफोबिया उसे कहते हैं। आप जो है अगले क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग, लिखा हुआ है अगले क्वेश्चन में क्या लिखा है? लिखा हुआ है अ लवर ऑफ मैनकाइंड, मानव जाति से, मनुष्य से प्रेम करने वाला। मनुष्य से प्रेम करने वाला कौन है, क्या उस, उसको एक वर्ड में कहते हैं। अब देखो लिखा है मिसैंथ्रोप, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा, कट हो गया, क्योंकि मैं आपको समझाया था, मैंने एक कोई लेक्चर था जिसमें इस तरह से बात आई थी, तो मैंने बताया था कि जहां पर मिस कर एम आई मिसो या मिस करके इसे इस तरह से आता है, तो उसका मतलब हेट से है। जैसे मिसोलॉजिस्ट, मिसोलॉजिस्ट तो इसका मतलब क्या है कि विद्या से नफरत करने वाला, या मान लो लिखा है कि मिसो मिसोगाइनिस्ट, महिलाओं से नफरत करने वाला, कि गाइना माने मतलब होता है महिला होता है, इसलिए ये सब मिसो वाला जो है वो तो पहले ही आपका कट हो गया। नीचे में देखते हैं डी वाले में अथीस्ट लिखा है। अथीस्ट नास्तिक होते हैं जो विश्वास नहीं करते हैं एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड में, भगवान के उसमें अस्तित्व में उनको विश्वास नहीं होता है। एथीस्ट, एक होता है थीस्ट और एक होता है एथीस्ट, तो ये भी कट हो गया। अल्ट्रिस्ट जो है ऑप्शन बी जो आपको दिख रहा है ना, परोपकारी इसको हिंदी में कहते हैं। परोपकारी वो लोग हैं जो हमेशा परोपकार की बात करते हैं, दूसरों की भलाई की बात करते हैं, लवर ऑफ मैनकाइंड होते हैं वो। हालाँकि लवर ऑफ मैनकाइंड के लिए एक वर्ड आता है, एक, एक वर्ड आता है फिलैंथ्रोपिस्ट। फिलैंथ्रोपिस्ट ये वर्ड आता है फिलैंथ्रोपिस्ट, या कभी-कभी ऐसे ना आकर के एक वर्ड और आता है फिलैंथ्रोप, ठीक है, फिलैंथ्रोप होते हैं मानव, मनुष्य से, मैनकाइंड से प्रेम करने वाले लोग जो है फिलैंथ्रोपिस्ट या फिलैंथ्रोप कहलाते हैं। तो देखते हैं अगले क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है कि लिखा हुआ है a person who comes to a country, एक ऐसा पर्सन जो किसी कंट्री में आता हो, किसी देश में आता हो, फ्रॉम हिज ओन कंट्री, अपने खुद के कंट्री से, टू सेटल, सेटल होने के लिए, सेटल होने के लिए अपने देश छोड़ करके किसी दूसरे देश में जाता हो। अब देखिए वहाँ पर जो है, जो मतलब जो है जो आता हो, कम्स टू अ कंट्री, ये वाला बी वाला ऑप्शन एकदम आराम से लगाइए, ठीक है, इमिग्रेंट, ठीक है, इमिग्रेंट वन हु कम्स वाला, और ई वाला जो इमिग्रेंट है प्रवासी, मतलब जो है जो यहाँ से जाता हो, आपने इमिग्रेशन देखा होगा, इमिग्रेशन जहाँ वीजा वीजा मिलता है, ठीक है, तो उसमें एक है माइग्रेंट जो माइग्रेट कर जाता हो, ठीक है, तो उसके लिए माइग्रेंट होता है। तो यहाँ पर जो है वो वर्ड आ रहा है इमिग्रेंट आ रहा है। फिर जो है अगले क्वेश्चन को देखते हैं, लिखा हुआ है यहाँ पर क्या लिखे हैं हम इसको देखेंगे। लिखा हुआ है लवर ऑफ सेल्फ, मतलब ऐसा कोई जो अपने आप को बहुत इंपॉर्टेंस देता हो।
अपने मतलब कह लीजिए कि आत्ममोही टाइप का हो, मतलब हम बहुत कुछ है ऐसा मानता हो। देखिए वहां पर जो है ऑप्शन में तो ईगोइस्ट अगर आप लोग सोच रहे हैं तो ध्यान रखो कि ईगोइस्ट नहीं होगा, ठीक है। ऑप्टिमिस्ट आशावादी, ईगोइस्ट मतलब जिसमें बहुत ज्यादा ईगो होता हो, ईगो, तो ईगोइस्ट वाला तो आपको पहले ही कट गया। ईगोमैनिक ये भी होता है कि हम ही सब मतलब जो है एक मेनिया सनक रहती है, लेकिन इसका जो आंसर बनेगा, जो आयोग ने आंसर दी माना है इसका जब क्वेश्चन पूछा गया था, तो नार्सिस्ट करके एक वर्ड जो है आता है। नार्सिस्ट वर्ड कहाँ से आया है? असल में ग्रीक मेथोलॉजी में एक यंग मैन था, मतलब बहुत हैंडसम था वो, नर्सिस, नर्सिस उसका नाम था। तो उसको जो है वो अप, अपने आप को मतलब भाई स्मार्ट तो था ही वो, तो वो जो क्या करता था कि मतलब जो है उसके पास बहुत सारे प्रपोजल्स और बहुत सारी लड़कियों ने उसको प्रस्ताव दिया प्रेम का, लेकिन वो सबका प्रस्ताव जो है वो ठुकराता रहा। और इसी में क्या हुआ कि गॉडेस ऑफ लव जो है उन्होंने भी उसको जो है प्रेम की जो देवी है भेष बदल करके आई और उसको प्रपोज किया, लेकिन वो उनको भी ठुकरा दिया, समझ नहीं पाया। इससे क्या हुआ कि वो इतना ऑफेंड हो गई कि उन्होंने उसको कर्स कर दिया कि तुम जो है वो आत्ममोह में ही मरोगे। तो नेरेसिस क्या करता था कि एक समुद्र के किनारे जाकर के वहीं पर खड़ा रहता था और पानी की छाया में अपने आप को देखता रहता था और बहुत अपने आप को प्रेज करता रहता था कि मैं कितना हूं। इस चक्कर में उसका खाना पीना छूट गया, सबसे छूट गया और एक दिन क्या हुआ कि ऐसा करते करते वहीं गिर करके वो मर गया। तो अब नेरसिस के नाम पर जो है वो नेरसिस्ट बना हुआ है, मतलब अपने आप को ही प्रेम करने वाला। मुझे लगता है कि आपको इस जो मैंने शॉर्ट स्टोरी ही एक तरीके से बताया है, इससे आपको जो है समझने में बड़ी आसानी मिली होगी। अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, लिखा हुआ है one who works for the welfare of women, ऐसा कोई जो महिलाओं के महिलाओं के वेलफेयर के लिए, कल्याण के लिए कार्य करता हो। तो महिलाओं के लिए कार्य करता हो, उनका आ, सहयोग करने की कोशिश करता हो। बहुत सारे लोग जो है फेम, फेमिनिस्ट रहे हैं। राजा राम मोहन राय जो मतलब सती प्रथा वगैरह खत्म किए, बहुत डेंजरस प्रथा थी।
बिना वजह जिसकी मौत में उसको भी जला देते थे। तो फ्यूजिटिव जो है वो तो होगा नहीं, क्योंकि इसका मतलब तो भगोड़ा होता है। ऐसा कोई जो नियम कानून से भागता हो, आपके सामने फ्यूजिटिव के रूप में नीरव मोदी, मेहुल चौकसी और बहुत सारे विजय माल्या वगैरह हैं, ये लोग जो है फ्यूजिटिव है जो भाग गए हैं यहाँ से पैसा लेकर के, तो ये तो नहीं होगा। फेमिनिस्ट जो मैंने कह दिया था अभी थोड़ी देर पहले आंसर के रूप में फेमिनिस्ट ही होगा। फेमिनिस्ट वो लोग हैं जो महिला समाज के वेलफेयर की बात करते हैं, जो उसके समर्थन में बात करते हैं कि महिलाओं के लिए एक महिला आयोग बनना चाहिए, महिलाओं की सुरक्षा होनी चाहिए, महिलाओं को बराबरी का अधिकार मिलना चाहिए, इस तरह की जो बात करते हैं वो फेमिनिस्ट होते हैं। और फेमिनिस्ट से आप जो है ऐसे अगर नहीं याद होता है तो आपने फेमिनिन जेंडर, फेमिनिन, ठीक है, जेंडर के बारे में मैंने आपको बताया था, स्त्रीलिंग, या आप वहां नहीं समझ सकते हैं तो कम से कम आप एफ से पकड़ लीजिए कि एफ से फीमेल होता है, फीमेल होता है। तो जो फेमिनिस्ट है, फेमिनिस्ट लोग वो हैं कि ऐसे लोग जो वर्क करते हैं for the welfare of women, महिलाओं के लिए जो है आ, उनके सहयोग की बातें करते हैं, उनका मतलब जो है प्रॉब्लम का सॉल्यूशन चाहते हैं, फेमिनिस्ट हुआ। फेमिनिज्म, तो भाई फेमिनिज्म जहां पर I S M आ गया है, ये तो नाउन है, सीधा सा मतलब उसी का नाउन है, फेमिनिस्ट का नाउन ही फेमिनिज्म है, नारीवाद को कहेंगे हिंदी में एक वर्ड में। और फिलेंथ्रोपिस्ट मानव हितैषी, मानव हितैषी इसको कहते हैं, मानव हितैषी जो मनुष्य का हित की बात करता हो, उसका हित चाहता हो, लवर ऑफ मैनकाइंड, उसी को फिलेंथ्रोपिस्ट कहते हैं। एंथ्रोप से लिया गया, एंथ्रोप माने मनुष्य के लिए इस्तेमाल होता है। हम लोग आगे की बात करेंगे, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। लिखा हुआ है one who is a breaker of images, ऐसा कोई जो ब्रेक करता हो, तोड़ता हो इमेजेस को, ठीक है, जो इमेज हो किसी चीज की मतलब, एंड ट्रेडिशंस, जो ट्रेडिशंस के खिलाफ हो, जो कोई इमेज वगैरह को तोड़ता हो, परंपरावादी ना हो वो, तो उसको हम क्या कहेंगे? देखिए हेडोनिस्ट तो लगेगा नहीं, क्योंकि इसका मतलब होता है खाओ पियो मस्त रहो, ठीक है। हेडोनिस्ट वो थ्योरी है, मतलब हेडोनिस्ट वो लोग हैं जिनका जीवन में सिर्फ प्लेजर ही, जिनका जीवन में सिर्फ एक ही मतलब है कि आनंद, जीवन छोटा है, एक बार मिला है तो आनंद से रहिए, मतलब उधार मांग के घी पियो, ठीक है, कैसे भी करके हमें अच्छे से रहना है। तो वो हेडोनिस्ट तो सुखवादी होता है, उसको हम जो है नहीं लिखेंगे, ये जो है हमारा आंसर नहीं बनेगा, ये पहले कट हो गया है।
ट्रेडिशनलिस्ट, ट्रेडिशन को मानने वाला, तो ऐसा हो ही नहीं सकता, ब्रेकर की बात की गई थी, परंपरावादी वो नहीं होगा। आइकोनोक्लेस्ट, ठीक है, यही वाला होगा, आइकोनोक्लेस्ट। आइकोनोक्लेस्ट जो होते हैं वो मूर्ति भंजक होते हैं, मतलब जो इमेजेस या ट्रेडिशंस वगैरह के खिलाफ होते हैं, तो आइकोनोक्लेस्ट जो है वही होगा, मॉडर्निस्ट नहीं होगा। आधुनिकवादिता का मतलब ये नहीं है कि आप जो है वो पूरी तरह से एकदम सब सारी चीजें तोड़ दे, खत्म कर दे, वो मतलब नहीं है। तो आइकोनोक्लास्ट कौन होते हैं? मूर्ति भंजक होते हैं, अर्थात जो आर्काइक और चीजें हैं उनको जो है वो पसंद नहीं करते हैं। तो हम लोग जो है वो अपने अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे, सीधा आते हैं अगले क्वेश्चन पे। इसमें जो है आपको मिलेगा वन हु डज नॉट, ऐसा कोई जो नहीं करता हो, एक्सप्रेस हिमसेल्फ, अपने आप को एक्सप्रेस नहीं करता हो फ्रीली, ऐसा कोई जो फ्री हो करके एकदम मस्त हो करके अपने आप को पूरा बताता हो या बहुत ज्यादा वो बोलता हो, मतलब जो बिल्कुल ज्यादा ना बोलता हो उसके लिए डज नॉट लिखा हुआ, ऐसा कोई जो नहीं बोलता हो, अपने आप को एक्सप्रेस ना करता हो फ्रीली। कुछ नहीं, आप इसमें जो है वो इंट्रोवर्ट लगाइए। इंट्रोवर्ट, इंट्रोवर्ट वही लोग हैं जो ज्यादा बातचीत नहीं करते हैं, एक तरीके से ये लोग जो है रिजर्व्ड रहते हैं, रिजर्व्ड। आपने देखा होगा आपके घर में भी, भाई बहन में भी कभी कोई ऐसा हो सकता है, कुछ लोग बहुत बोलते हैं, एक्सट्रोवर्ट होते हैं। एक्सट्रोवर्ट है ये जो है कोई भी आएगा घर में उनसे फौरन थोड़ी देर में फ्रैंक हो जाएंगे, उनसे पूरा सब लता पता सब ले लेंगे, ठीक है। और ऐसे लोग ज्यादातर जो है वो नेता बन जाते हैं, एक्सट्रोवर्ट लोग, या देखते नहीं आ, युवा नेता, फला भैया के साथ ली गई तस्वीर और धमाके के मतलब जो है वो अवतरण दिवस पर मनाया गया, ये वो तमाम इस तरह की बातें करते हैं, वो लोग एक्सट्रोवर्ट हैं। लेकिन इंट्रोवर्ट व्यक्ति वो होता है जो रिजर्व होता है, मतलब वो लोगों से बोलता है, ये नहीं कि नहीं बोलता है, लेकिन वो लिमिटेड बोलता है, कम बोलता है, या अपने बारे में बहुत ज्यादा एक्सप्रेस नहीं करता। वर्बोस, वर्बोस जो है वो वाचाल, बहुत ज्यादा बोलने वाला, बहुत ज्यादा बोलने वाला वाचाल कहते हैं, जिसको आप टाकेटिव कह सकते हो, टाकेटिव कह सकते हो, जिसको आप लोक्वेसियस कह सकते हो, लोक्वेसियस कह सकते हो, जिसको आप गैरुलस कह सकते हो, गैरुलस कह सकते हो, जिसको आप चैटी कह सकते हो। कितना बताऊं, ये सब सारे वर्ड जो है सब इंपॉर्टेंट हैं, सब एग्जाम में पूछे गए। एम्बीवर्ट लगभग दोनों चीजें हो उसके अंदर, वो भी हो वो भी हो, एम्बीवर्ट, तो एम्बीवर्ट भी नहीं होगा आपका। आ, हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो है इस तरह से है।
कि who is extremely fond of one's wife. भाई बहुत खतरनाक आ गया है, देखिए ऐसा कोई वन, ऐसा कोई वन मतलब ऐसा कोई who is extremely fond of one's wife, ऐसा कोई जो अपनी पत्नी को बहुत चाहता हो। पत्नी चाहना कोई गलत नहीं है, लेकिन अब कोई भी चीज ज्यादा हो जाएगी तो ठीक नहीं है, क्योंकि आपने पढ़ा होगा excess of everything is bad, हर चीज की ज्यादती बुरी होती है। तो भाई वन ऐसा कोई हु इज एक्सट्रीमली बहुत ज्यादा अत्यधिक फॉन्ड ऑफ वंस वाइफ, मतलब बिल्कुल जोरू का गुलाम जिसको आप कहते हैं। तो मतलब पत्नी कहे कि खाओ तो खाए, पत्नी कहे सो तो सोए, उसी के हिसाब से सब काम करे, ठीक है। तो उसको क्या कहते हैं? यूक्सोरिसाइड तो हो ही नहीं सकता क्योंकि तो पत्नी मार ही डालते हैं। यूक्सोरिसाइड माने पत्नी हत्या होता है। आपने देखा होगा क्राइम पेट्रोल और सावधान इंडिया फाइट बैक नाउ, ठीक है, जिसमें इस तरह के आपको दिखाए जाते हैं पत्नी की हत्या हो गई या पति की भी हत्या होती है, इसी बात नहीं, घबराइए नहीं, ठीक है। तो ये पत्नी की हत्या, ऐसा पत्नी लिख दिया, पत्नी की हत्या हटा ये सब, ठीक है। तो इसको murder of, murder of wife, ठीक है, किलिंग ऑफ वाइफ जो होता है उसको यूक्सोरिसाइड कहते हैं। यूक्सोरी जहां पर वर्ड आएगा वो पत्नी से रिलेटेड है। यहाँ दो ही शब्द ऐसे हैं, एक ये ऊपर वाला जो हुआ नहीं, इसी बी वाले पे लगाइए आप आंसर, एकदम मस्त होके लगाइए, कहीं से भी आपका गलत नहीं होने वाला है। यूक्सोरियस का मतलब वही होता है, इसको कहते हैं यार सुन लो आप लोग, हैंडपेक्ड भी कहते हैं, हैंडपेक्ड भी कहते हैं, अर्थात पत्नी के बस में रहने वाला आ, पति। तो अगर आपके सामने कोई ऐसा एग्जाम्पल है तो कमेंट में बताइएगा कि कोई किसी को देखा हो ऐसा, ठीक है। तो यूक्सोरियस है। यूजर पर मतलब जो कि दूसरे का हड़प लेता हो, यूजर करने वाला, हड़पने वाला होता है। तो वहां पर जो है जो आंसर ये सब नहीं होगा, यूजर भी नहीं होगा, ये सब नहीं होगा। आंसर जो है वो यूक्सोरियस होगा। यूक्सोरिसाइड अगर मानना हो तो मर्डर ऑफ वाइफ होता है ना, तो आपको ये बताना है कि मर्डर ऑफ हस्बैंड किसे कहते हैं। मर्डर ऑफ हस्बैंड के लिए वन वर्ड में क्या होगा वर्ड, उसको आप कमेंट सेक्शन में लिख करके हमें जरूर बताएं। मैं देखना चाहता हूं कि आपको पता है कि नहीं। तो आगे और देखते हैं हम लोग क्या हो सकता है। लिखा हुआ है यहां पर, लिखा है कि one who has a long experience, एक ऐसा कोई जिसको लंबा अनुभव हो ऑफ एनी ऑक्यूपेशन, किसी ऑक्यूपेशन का, किसी पेशे का उसको लंबा अनुभव हो, तो अब हम उसको वन वर्ड में क्या कहेंगे? वन वर्ड में हम उसको क्या कहेंगे? ठीक है, देखिए वर्चुअस अगर है तो इसका मतलब गुणकारी होता है, जिसमें बहुत सारी क्वालिटीज हो, ठीक है, गुणवान या गुणकारी होता है, गुणवान जिसके अंदर गुण हो, क्वालिटी हो, जैसे कि आप लोगों के अंदर है, तो ये नहीं होगा। वॉलंटियर माने होता है जो स्वेच्छा से कोई काम करता हो, वॉलंटियर होते हैं, काम स्वेच्छा से अपने आप जो है सर्विस, सेल्फ सर्विस देते हैं, वॉलंटियर भी नहीं होगा आपका, जो अपनी ऑफर सर्विस करते हैं। वर्सटाइल माने होता है बहुमुखी प्रतिभा का धनी, ठीक है, वन हुआ मतलब जिसके अंदर जो है बहुत ज्यादा क्वालिटीज हो। लेकिन वहाँ पूछा क्या है कि one who has a long experience, जिसको जो है वो बहुत लंबा अनुभव हो, ऑफ एनी ऑक्यूपेशन, वेटरन होना चाहिए, वेटरन, वेटरन जो है वही होना चाहिए, आंसर पहला वाला है, अनुभवी से है, एक्सपीरियंस्ड, एक्सपीरियंस्ड कह लीजिए इसको, एक्सपीरियंस्ड, एक्सपीरियंस्ड, एक्सपीरियंस्ड पर्सन हो कोई, तो अगर एक्सपीरियंस्ड जो है वेटरन माने अनुभवी होता है या एक्सपीरियंस्ड होता है, तो जिसको ना अनुभव हो उसका भी आप आंसर कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं कि जिसको अनुभव नहीं हो उसे हम क्या कहेंगे एक वर्ड में, वन वर्ड में उसे हम क्या कहेंगे। आपके लिए क्वेश्चन है, अगले जो है क्वेश्चन पे देखते हैं क्या लिखा हुआ है, कैसे क्या है। ये सब सारे क्वेश्चन जो है वो पेपर में पूछे जाते हैं, ध्यान बनाए रखें। जिस दिन आपको ये सब पेपर में मिल जाएगा ना, आप समझ लेंगे कि हाँ हो गया काम। अच्छा लिखा हुआ है a speech made without preparation, एक ऐसा स्पीच, एक ऐसा स्पीच जो बिना तैयारी के, बिना तैयारी के, बिना पूर्व तैयारी के दिया गया कोई भाषण हो तो उसको हम क्या कहेंगे। तो चलिए देखते हैं क्या कहेंगे। नेइव अगर कहेंगे तो सीधा साधा होता है, जिसको कोई अनुभव नहीं हो, सीधा साधा, सीधा साधा नेइव। क्रेडुलस जिसको हम लोग कह सकते हैं, क्रेडुलस कह सकते हैं, नेइव है जिसको ज्यादा अनुभव नहीं होता है, नया होता है किसी क्षेत्र में। नोविस का भी मतलब लगभग जो है नौसिखिया से है, नौसिखिया, अब किसी क्षेत्र में नौसिखिया है वो। एफेमरल, एफेमरल जिसको हम कहेंगे टेम्परेरी, या इसी को हम लोग इवेनिस, इवेनिसेंट भी कहते हैं। अस्थाई होता है, शॉर्ट लिव्ड होता है, शॉर्ट लिव्ड भी होता है। एफेमरल है, इवेनिसेंट है, टेम्परेरी होता है, टेम्परेरी भी होता है।
तो ये भी नहीं होगा, क्योंकि वहाँ कहा था कि एक ऐसा स्पीच जो दिया गया हो बगैर प्रीवियस प्रिपरेशन के, एक्सटेम्पर, ठीक है, एक्सटेम्परी, जिसको मतलब कहते हैं बिना तैयारी के दिया गया भाषण, बिना पूर्व। जैसे मान लीजिए मैं आया पढ़ाने क्लास में, आपने कहा कि सर थोड़ा सा जो है आप आ, उस पर अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम पे बोल दीजिए, मुझे कुछ जो है उससे हिंट मिल जाएगी, मेरे क्लास में कहा गया है लिखने। तो भाई मैं सोच के नहीं आया था कि आप हमसे कहेंगे कि अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम पे बोलना, लेकिन जब मैंने शुरू किया तो मैं बोलने लगा unemployment is one of the most important, one of the most challenging problem of our country, even our youths are loitering from here to there in the uh, search of jobs and they are unemployed. This is the uh, most serious problem in the country. तो इस तरह से मतलब हम बोलने लगे उसके बारे में, अच्छा खासा बोल गए। तो क्या मैंने सोचा तो नहीं था उसके बारे में कि मैं आप हमसे यही पूछेंगे, लेकिन जब हम बोल गए तो वो क्या हो गया, एक्सटेम्परी। ये हुआ बिना पूर्व तैयारी के दिया गया भाषण, बिना पूर्व तैयारी के तैयारी के दिया गया दिया गया भाषण, speech delivered without any previous preparation, बिना पूर्व तैयारी के दिया गया जो भाषण है उसको हम क्या कहेंगे। और अब कुछ नहीं, बस इतना ही था। अब आप लोग जो है वो मौज करिए, एंजॉय करिए। तो thank you very much. Do subscribe the channel and hit the bell icon so that you never miss an update. Have a nice day.